गुरुजी, आज के इस अंक में हम बात करने जा रहे हैं भोजन के विषय में। भोजन जो हमें ऊर्जा देता है, भोजन हमारे जीवन का एकमात्र ऐसा सहारा होता है जिसकी वजह से हमारा शरीर चलता है। भोजन के विषय में कई लोगों की कई अपनी अपनी अलग अलग राय होती है। तो मैं आज आयुर्वेद के बिहाफ पर मैं आपसे जानना चाहूँगा कि भोजन आपने बताया कि किस तरीके से खाना चाहिए, कितना खाना चाहिए, उसकी क्वांटिटी क्या होनी चाहिए, बहुत अच्छा तरीके से आपने बताया। अब मैं जानना चाहूँगा भोजन का सही समय क्या होना चाहिए। कभी भी हम जब भूख लगे तब भोजन ले लिया जाए या उसका भी कोई निर्धारित समय है, और अगर वो समय चूक जाए तो हमें आगे क्या करना चाहिए? जी।
देखिए, भोजन खाने का असली टाइम है सुबह सूर्य उदय होने के बाद, और 11 बजे के अंदर भोजन खाते हैं तो सोने पे सुहागा, ज़्यादा से ज़्यादा बारह।
जी।
रात्रि का खाना ऋतु के अनुसार सर्दियों में चार से छः, गर्मियों में छः से आठ।
हम्म। जी।
परंतु इसमें भी एक बात याद रखना कि सूर्य उदय होने से अस्त होने से पहले आप खाना खा लेते तो आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा, परंतु अस्त होने के एक घंटे के अंदर खाना खाते उससे लाभ कम होगा।
जी।
और खाना खाते समय दो गिलास गर्म पानी लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पीना अति आवश्यक है। उसका नियम है कि दो चार ग्राही खाना खाया, दो घुट पानी पिया, दो चार ग्राही खाना खाया, दो घुट पानी पिया। पानी पीने में खाना खाने में आप एक घंटा लगा देते हैं, आपको ज़िंदगी में कोई रोग नहीं हो सकता।
जी।
अब एक बात का और ध्यान रखना कि दिन का खाना तो आप तला हुआ भी खा सकते हैं, हैवी खुराक ले सकते हैं, परंतु रात को हमेशा हल्के से हल्का खाना।
जी।
और खाना खाने के बाद दातन कूड़ा करके पाँच मिनट के लिए वज्र आसन बैठना अति आवश्यक है। फिर उसके बाद दिन का टाइम है तो दस मिनट घूमना, रात्रि का टाइम है तो आधा घंटा। दिन का टाइम है तो बीस मिनट के लिए आपने सब आसन लेटना है
जी।
और नींद आती तो सो जाए। फिर पाँच मिनट के लिए बाईं साइड करवट लें, तीन मिनट के लिए दाईं साइड करवट लें। आप उठ करके आप अपने काम पे जाएंगे, आपके शरीर में इतना फुर्तीलापन आ जाएगा कि जैसे आप आठ घंटे की निंद्रा पूरी करके उठे। रात्रि को खाना खाने के बाद वज्र आसन से उठ के आधा घंटा जब आपने सैर कर ली तो उसके बाद फिर आप डेढ़ घंटा विश्राम जरूर करें, यानी कि उसके बाद सो जाएं।
उसमें आप धार्मिक किताबें पढ़ें, धार्मिक सीरियल देखें, परिवार से, रिश्तेदार से बातचीत करें अड़ पड़ोस से बातचीत करें। और जब सोने लगना है तो आपने गाय का घी गर्म करके रखा हुआ है, जिसके अंदर आपने केसर और नमक डाल रखा है, हल्दी डाल रखी है, उसको छान के ड्रॉपर में डाला है तो उस ड्रॉपर को पहले गर्म पानी में रखें। जब वो पिघल जाए तो तीन तीन बूंद नाभि पे डालें और नाभि पे अच्छी तरह मालिश करें और उसके बाद 20-20 ग्राम के लगभग नाक में दाएं बाएं साइड दोनों डालें और लंबा सांस लें ऐसे। तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि जब तक आपके शरीर के अंदर सांस है तब तक आपको ज़िंदगी में कोई रोग नहीं होगा, क्योंकि नाभि पे जो आपने घी लगाया और नाक में डाला, इससे हमारी बहत्तर हज़ार जो नस नाड़ियाँ अंदर की, उनको तरावट मिल गई। नाभि जब बच्चा पेट में होता है तो नाभि से बच्चे की खुराक जाती है और यहाँ पे सब नस नाड़ियों का जोड़ है। तो घी लगाने से उनमें नरमाई आने से जो उनके अंदर इन्फेक्शन होता है वो नहीं होगा। अब जो आपने नाक में 20-20 ग्राम डाला, इससे सांस की नाली और फेफड़े ऐसे साफ हो गए जैसे मैले कुचैले कपड़े को गर्म पानी में सोडा डाल के उसको बिल्कुल साफ कर देते, मैल का नामो निशान नहीं रहता। ऐसे फेफड़े और सांस की नाली आपकी साफ होगी, ऑक्सीजन पूरी मिल रही है, दिल को ऑक्सीजन पूरी जा रही है, तो आपके शरीर में कोई रोग हो ही नहीं सकता।